सो, दोस्तों आज के इस वीडियो में सीखेंगे wbox के ip कैमरे को कैसे फाइंड करते हैं और कैसे उसकी ip चेंज करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर advanced ip scanner हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है। तो यहाँ पे वन की सीरीज में पहले से ip असाइन है और हम स्टार्ट पे कर देंगे तो स्कैन कर लेगा ip address. जितने भी वन की सीरीज में इस नेटवर्क में ip कैमरे कनेक्ट होंगे या कोई भी डिवाइस कनेक्ट होगी तो ip यहाँ पे शो कर जाएगा। वाईफाई से मेरा कनेक्ट है laptop और उसी वाईफाई के पीयूई से कनेक्ट है हमारा ip camera. तो यहाँ पे एक ip दिख गई है जो वन की सीरीज में है। बाकी जो हिकविजन के ip कैमरे थे तो उनको हमने हिकविजन के टूल से फाइंड कर लिया और उसकी ip मैंने चेंज कर दी है। और इसमें एक ip camera जो है wbox का लगा था उसको ऐड करना था, तो उसकी ip चेंज करने के लिए तो ip नहीं मिल पा रही थी, तो हमने यहाँ पर टूल का यूज किया advanced ip scanner. तो इस टूल से आपको कोई भी कैमरे की ip या कोई भी कंप्यूटर की ip find कर सकते हैं जिस सीरीज में चाहें उस सीरीज में। तो यहाँ पे हमने ip find कर लिया है वन की सीरीज में। तो वन की सीरीज में login करने के लिए हमें जो है नेटवर्क में जाना होगा और यहाँ पे वाईफाई कनेक्टेड है तो इस पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे जाना होगा। यहाँ पे हम राइट क्लिक करेंगे या इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाके ip असाइन करेंगे वन की सीरीज में, क्योंकि इसका जो वाईफाई का जो ip चल रहा है डिफरेंट सीरीज में चल रहा है, उसी सीरीज में हमें कैमरे को सेट करना। तो ip यहाँ पे असाइन हो चुका है और ध्यान दें कि अगर ip असाइन करते हैं तो बार बार ये डिस्कनेक्ट हो जाने के चांसेस हैं। तो यहाँ पे हमने ip असाइन कर दिया। अब ब्राउज़र ओपन करेंगे और यहाँ पे आई टैब पे क्लिक करके हम कैमरे को login करेंगे। या आई टैब वाला वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे हम ip डालेंगे one ninety two dot one six eight dot one dot जो लास्ट की ip थी वो नाइन टू। तो यहाँ पे हमारा कैमरा हो गया है ओपन और यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे प्लगइन्स को। जब तक ये नहीं डाउनलोड करेंगे तब तक कैमरा हमारा login नहीं होगा। रन करा देंगे यहाँ पर। सो दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन वाला बेल जरूर दबाइए। तो यहाँ पे प्लगइन्स जो है इंस्टॉल हमें करना होगा। तो यहाँ कर देंगे फिनिश। तो प्लगइन्स हो गया है इंस्टॉल और हम करेंगे यहाँ पे रिफ्रेश। तो यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे फिर से हमारा पेज ओपन हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा तो ये सारी जो प्लगइन्स के ऑप्शंस हैं इसको हटा करके सिर्फ ip आपको डालना है एड्रेस बार में और फिर एंटर करना है। अगर नहीं हो रहा तो आप यहाँ पे वाईफाई का कनेक्शन चेक कर लेंगे। हो सकता है कि डिस्कनेक्ट हो गया होगा, ip मैंने डाली तो यहाँ पे डिस्कनेक्ट हो गया था, तो मैंने फिर से ip डाल के एंटर किया और यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना होगा जो इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड होता है, एडमिन होता है, तो एडमिन यहाँ पे टाइप कर देंगे।
और यहाँ पे मॉडिफाई नहीं करना है, इस पर आफ्टर सिक्सटी जो मिनट्स लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे हम कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे, कैमरा हमारा लाइव हो चुका है। उसके बाद फिर यहाँ पे नेटवर्क का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। बेसिक सेटअप पहले सेलेक्टेड है, तो यहाँ पे हमें जो हमारा इंटरनेट जिस सीरीज में है उस सीरीज की ip यहाँ पे डाल देंगे और यहाँ पे गेटवे में भी डाल देंगे और यहाँ पे हम सेव कर लेंगे। परफेक्ट डीएनएस में टेस्ट भी कर सकते हैं यहाँ पे अगर अवेलेबल है कि नहीं। आईबी ip जो है कहीं यूज नहीं हुई, ओके करेंगे और यहाँ पे हम सेव कर देंगे। तो यहाँ पे रीस्टार्ट होगा कैमरा। तो हमारा जो ip camera है उसकी ip चेंज हो चुकी है। अब हमको अगर ऐड करना है तो आसानी से हम किसी डीवीआर या एनवीआर में ऐड कर सकते हैं अपने सेम नेटवर्क में। आई होप कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन वाला बेल ज़रूर दबाइए।